हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों सेलो वर्ल्ड का जो आईपीओ है, उस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आज की तारीख में पहला दिन था। तो पहले दिन इसको टोटल कितने गुना सब्सक्रिप्शन मिला है और उसके अलावा इसका लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम क्या चल रहा है और कल की तारीख में मामा अर्थ का आईपीओ भी ओपन होने वाला है, तो क्या इस आईपीओ में हमें अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, उसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। और रिव्यू का वीडियो जल्दी ही आपको मिलेगा। आज मैं बना नहीं पाया पर जल्दी ही मैं आपको दे दूंगा। कुछ कारणवश थोड़ा बहुत काम था, बिजी था मैं, तो कल सुबह तक कोशिश करूंगा कि कल सुबह तक आपको वो वीडियो मिल जाए। और बाकी इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी भी लेंगे। और ब्लू जेट हेल्थ केयर का जो आईपीओ है इसका अलॉटमेंट स्टेटस भी आने वाला है, तो उसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। और उसके अलावा बाकी सारे आईपीओ का लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम जानेंगे और SME IPO के बारे में भी जानकारी लेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए और WhatsApp चैनल को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहां आपको सारी जानकारी मिल जाएगी और कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस नहीं होगा। और उसके अलावा Free में डीमेट अकाउंट वगैरह खुलवाना है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। Instagram पर भी हमें फॉलो करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों बात करें सेलो वर्ल्ड का जो आईपीओ है, पहले दिन जो सब्सक्रिप्शन देखे तो पहले दिन ये अंडर सब्सक्राइब रहा है। अंडर सब्सक्राइब रहने का एक कारण भी ये है कि इसका जो इश्यू साइज है थोड़ा सा बड़ा है, 1900 करोड़ रुपए का इसका इश्यू साइज है। इस कारण क्या है कि जो पहले दिन पैसे लगे, पैसे तो ठीक लगे हैं पर ये अंडर सब्सक्राइब रहा है क्योंकि इश्यू साइज थोड़ा सा बड़ा है। पर उम्मीद है कि दूसरे और तीसरे दिन ज़्यादा सब्सक्रिप्शन देखने को मिल सकता है। स्पेशली आखिरी दिन मतलब तीसरे दिन ज़्यादा हमें सब्सक्रिप्शन देखने को मिलेगा। जो क्यूआईबीज़ है, एनआईआईज है, ज़्यादातर तीसरे दिन ज़्यादा सब्सक्राइब करते हैं। तो उम्मीद है कि इस आईपीओ से सब्सक्रिप्शन आना चाहिए तीसरे दिन, क्योंकि इसकी एक तो एंकर लिस्ट बहुत ही बढ़िया आई है, दूसरा इसका सेक्टर बहुत ही बढ़िया है, ब्रांड वैल्यू बहुत अच्छी है, फाइनेंशियली स्ट्रांग कंपनी है, मतलब ज़्यादा कोई कमी नज़र नहीं आ रही है इस कंपनी के अंदर। इस कारण हो सकता है कि इस आईपीओ की डिमांड तीसरे और आखिरी दिन बहुत ही ज़बरदस्त रह सकती है और ये बढ़िया सब्सक्रिप्शन इसके अंदर हमें देखने को मिल सकता है। तो टोटल ये पहले दिन जो सब्सक्राइब हुआ है पॉइंट फोर वन टाइम्स, मतलब पॉइंट इकतालीस गुना ये टोटल सब्सक्राइब हुआ है। 546 करोड़ रुपए लगे हैं इस आईपीओ पर पहले दिन। क्यूआईबी पोर्शन 0.02 गुना, मतलब क्यूआईबी पोर्शन तो जनरली तीसरे दिन ही ज्यादा सब्सक्राइब करते हैं। एनआईआई पोर्शन 0.99 टाइम्स, मतलब 0.99 गुना एनआईआई पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है। एनआईआई पोर्शन को आपको सब्सक्रिप्शन देखने को मिलता रहेगा दूसरे दिन भी, तीसरे दिन भी। रिटेल पोर्शन 0.38 गुना सब्सक्राइब हुआ है। एम्प्लॉय पोर्शन 0.45 टाइम्स, मतलब 0.45 गुना ये एम्प्लॉय पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है। तो सारे पोर्शन अभी देखा जाए तो अंडर सब्सक्राइब है और ये पूरा आईपीओ भी अभी अंडर सब्सक्राइब है। उम्मीद है कि तीसरे दिन अच्छा सब्सक्रिप्शन देखने को मिल सकता है और कल की तारीख में मैं फाइनल डिसीजन का वीडियो भी दे दूंगा इस आईपीओ पर। बाकी दोस्तों बात करें इसके ग्रे मार्केट के प्रीमियम की, जब से इसकी एंकर लिस्ट आई है, मैंने आपको बताया था कि एंकर लिस्ट बहुत ही शानदार रही है, उसके बाद इसके ग्रे मार्केट के प्रीमियम में भी इजाफा हमें देखने को मिला है, तो ये काफी अच्छी बात है इस आईपीओ के लिए। तो उसका लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम एक सौ पैंतीस रुपए पर शेयर, तेईस मतलब 23 शेयर्स का ये लॉट है, तो इकतीस सौ पांच, तीन एक सौ पाँच रुपए हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज करीब करीब बीस परसेंट से ऊपर का ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। तो बहुत ही बढ़िया डिमांड अभी चल रही है, मतलब हमारा जो मिनिमम क्राइटेरिया है उसके आसपास इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है, तो ये अच्छी बात है। मतलब हमारे जो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए, सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए तो अच्छी बात है बीस परसेंट से ऊपर का ग्रे मार्केट का प्रीमियम। बाकी दोस्तों ग्रे मार्केट के प्रीमियम के हमें भरोसे नहीं रहना चाहिए, ये सिर्फ एक गैस है, अंदाजा है, और GMP जो है मैनिपुलेट हो सकती है, गलत भी हो सकती है। इस कारण इसके पूरे भरोसे तो हमें नहीं रहना है। बाकी सारी चीजें देखिए, सब्सक्रिप्शन देखिए, एंकल लिस्ट देखिए, GMP मतलब GMP भी देखनी है, पर पूरे भरोसे मत रहिए। बाकी देखा जाए तो एंकल लिस्ट अच्छी आई है, ओवरऑल कंपनी अच्छी नजर आ रही है, इस हिसाब से ग्रे मार्केट का प्रीमियम भी बराबर चल रहा है। फिर दोस्तों ब्लू जेट हेल्थ केयर का जो आईपीओ है इसका अलॉटमेंट स्टेटस आने वाला है, मतलब एक नवंबर को तो इसकी ऑफिशियल डेट है। काफ़ी लोग कह रहे हैं कि जल्दी आ सकता है, तो अभी तक तो नहीं आया आज की तारीख में इसका Allotment Status लिंक इन टाइम की वेबसाइट पर आने वाला है, पर एक नवंबर ऑफिशियल डेट है। अब देखते हैं कब आता है, क्योंकि अभी जो नया रूल चेंज हुआ है कि भाई टी प्लस थ्री डेज के अंदर लिस्टिंग, अलॉटमेंट वगैरह सारी चीज़ें होती है, तो वो अभी तक इसके अंदर तो देखने को नहीं मिला है। और जब आ जाएगा तो मैं आपको जानकारी दे दूंगा, या आपको भी पहले जानकारी हो जाए तो आप हमें Instagram पर मैसेज करके बता सकते हैं। तो इसका जो लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है तेईस मतलब ट्वेंटी थ्री रुपीज़ पर शेयर, तैंतालीस मतलब फोर्टी थ्री शेयर्स का ही लॉट है। नौ सौ उन्नबे रुपये हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज करीब करीब छः परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। उम्मीद है कि इसी के आसपास हमें लिस्टिंग देखने को मिल सकती है, तो काफ़ी बढ़िया लिस्टिंग हो जाएगा। मतलब उम्मीद बहुत ही कम लगा रहे हैं लोग, सोच रहे हैं कि भाई नेगेटिव लिस्टिंग ना हो जाए, तो इस हिसाब से छह परसेंट लिस्टिंग अच्छी बात है। फिर दोस्तों कल की तारीख में मामा अर्थ का आईपीओ ओपन होने वाला है, मतलब ओनासा कंज्यूमर का जो आईपीओ है वो कल की तारीख में ओपन होने वाला है। तो क्या इस आईपीओ में हमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो देखिए दोस्तों अभी अगर इसका लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम देखिए तो दो परसेंट के आसपास ही चल रहा है, मतलब बहुत कम डिमांड चल रही है इस आईपीओ की। और अभी तक जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूं तब तक तो इसकी एंकर लिस्ट अनाउंस नहीं हुई है, मतलब लेट नाइट तक आ सकती है, कल सुबह तक जानकारी वैसे मिल जाएगी। मतलब मैं तो या तो Telegram चैनल पर भी आपको अपडेट दे दूंगा इसकी एंकर लिस्ट के बारे में, बाकी कल तक मैं आपको वैसे भी अपडेट दे दूंगा इसकी एंकर लिस्ट वगैरह जब आ जाएगी। एंकर लिस्ट भी देखना मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इसकी एंकर लिस्ट कैसी आती है, क्योंकि इसके अंदर एक कमी ये है कि भाई पिछले लगातार कुछ सालों से लगातार लॉस जनरेट कर रही थी, अभी एक दो सालों से ही प्रॉफिट के अंदर आई है और बहुत कम प्रॉफिट जनरेट किया है। तो इस कारण क्या है कि अभी इसकी डिमांड काफ़ी कम चल रही है। तो एंकर लिस्ट कैसी आती है उस पर सारी चीज़ें और ज़्यादा डिपेंड करेगी। उसके बाद देखते हैं कि ग्रे मार्केट के प्रीमियम में उछाल देखने को मिलता है नहीं मिलता है, वो सारी चीज़ें आने वाले टाइम में क्लियर होती रहेगी। पर अभी की कंडीशन में आज की तारीख में देखें तो डिमांड बहुत कम चल रही है। बाकी दोस्तों डिसीजन आप अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के ही बनाएं। रिव्यू का वीडियो कल सुबह तक आपको मिल जाएगा। फिर दोस्तों ई सैफ मतलब E S A F small finance bank तीन नवंबर से लेकर सात नवंबर के बीच में ये आईपीओ ओपन रहेगा और इसका जो टोटल इश्यू साइज है चार सौ तिरसठ करोड़ रुपए का, जिसके अंदर फ्रेश इश्यू का पोर्शन ज़्यादा है, तो ये अच्छी बात है इस कंपनी के लिए।
ओवरऑल ये कंपनी मतलब एक नज़र में देखा जाए तो अच्छी नज़र आ रही है। बाकी रिव्यू वाले वीडियो के अंदर सारी चीज़ें क्लियर हो पाएगी कि भाई कंपनी कैसी है, ये आईपीओ कैसा हो सकता है और आने वाले टाइम में कैसा परफॉर्मेंस कर सकता है। तो दोस्तों ये हो गए मेन लाइन आईपीओस के अपडेट्स। अब दोस्तों बात करें SME IPOs के बारे में तो Paragon SME IPO आज क्लोज हो चुका है, नब्बे परसेंट के आसपास इसकी GMP चल रही है। बाकी दोस्तों बात करें मैत्रेय मेडिकेयर जो आईपीओ है उसकी GMP सत्तर परसेंट के आसपास है। तो ये आईपीओ अभी मतलब जो आने वाले हैं या रिसेंट आईपीओ में जो बात कर रहा हूँ, बाकी सबकी डिमांड सत्तर परसेंट साठ परसेंट से कम है, मतलब लगभग चालीस परसेंट के आसपास एक दो आईपीओ है उनकी डिमांड है। पर मिनिमम हमारा जो SME IPO के अंदर क्राइटेरिया रहता है पचास साठ परसेंट का मिनिमम क्राइटेरिया रहता है, तो उससे नीचे हो तो मैं सोचता नहीं हूँ। और बाकी दोस्तों SME IPOs भी काफ़ी ज़्यादा रिस्की होते हैं, तो सोच समझ के ही अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के ही अप्लाई कीजिएगा। कोई भी आईपीओ में अप्लाई करें तो अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के ही करें। ये वीडियो सिर्फ इन्फॉर्मेशन एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।